नमस्ते, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक हो। आज मैं बताने जा रही हूँ Payal sinha मैम की beauty tips. जी हाँ, नाइट beauty tips. अगर आप अपने skin के कोई भी प्रकार के केयर नहीं कर पा रहे, अगर आपके पास टाइम नहीं है, कोई भी परेशानी है, आप अपने skin की ट्रीटमेंट नहीं कर पा रहे हो, तो आप एक छोटी सी टिप्स है इनके, जो एक kacchi haldi और कच्ची दूध को मिलाकर उन्होंने बनाया है। तो आज मैं वही शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपके पास टाइम नहीं है स्किन केयर के लिए, तो आप एक छोटी सी टिप्स है वो फॉलो कर सकते हैं, जो जिससे skin में बहुत इम्प्रूवमेंट होगी, skin की टाइटनिंग होगी, skin को ग्लो मिलेगा और बहुत से बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। जी हाँ, इसे मैं बहुत दिन से ट्राई कर रही हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए देखते हैं इसे किस प्रकार बनाते हैं।
इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए kacchi haldi। जी हाँ, kacchi haldi हमारे skin के लिए बहुत ही बेनिफिट है। तो और चाहिए हमें कच्चा दूध। जी हाँ, कच्चा दूध हमारे skin को हाइड्रेट रखता है और सॉफ्ट बनाता है और skin वाइटनिंग में मदद करता है। अगर आपके पास कच्चा दूध नहीं है तो आप पैकेट का दूध भी यूज़ कर सकते हो। आ, kacchi haldi को मैंने इस तरीके से कद्दूकस कर लिया है। अगर आप चाहो तो छोटे-छोटे उसको कट भी कर सकते हो। मुझे इस तरीके से इजी लगा तो मैंने इसी तरीके से ही इसको यूज़ किया। और इसको हम मिलाएंगे इसी कच्चे दूध में। जी हाँ, और kacchi haldi और कच्चे दूध में मिलाकर हम लोग पहले क्या करते थे, दादियाँ और नानियाँ उपटन बनाते थे, जो जो कि शादी से पहले दुल्हन को लगाया जाता था और skin में बहुत ग्लो आता था, जबकि आजकल फेशियल में भी उतना ग्लो नहीं आता जो पहले के ज़माने में आता था। तो इसी प्रकार आपको एक स्टील के कटोरी में आइस जमाना है, क्योंकि उसको ढक के रखना पड़ेगा, उसको इस तरीके से खुला नहीं रख सकते। तो इस तरीके से जो नीचे रह जाता है उसको भी आप उस मिल्क में डाल दीजिए। तो आपको आइस ट्रे में नहीं जमाना है, आपको स्टील के कटोरी में ही ढक करके आइस बनाना है। ये आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। अगर आप अपनी skin की केयर नहीं कर सकते तो आपको इसे रोज़ रोज़ाना रात को सोने से पहले इसको लगाकर छोड़ देना है और ये बहुत सारा आपके skin को इम्प्रूवमेंट करेगा, आपके skin को धीरे-धीरे नरिशमेंट करेगा और आपको skin में बहुत सारा ग्लो भी आएगा। ये देखिए, मैंने इस तरीके से आइस ट्रे में नहीं रखा था, स्टील के कटोरी में रखा था और इस तरीके से ये आइस बन चुका है। आप देख सकते हैं हमारी आइस बन के तैयार हो चुकी है। इसको आपको रोज़ाना रात को लगाना है, फिर वापस से रख देना है। अगर आप आपकी skin की कोई भी देखभाल नहीं कर पा रहे हो, कोई भी प्रॉब्लम है आपकी skin में, तो आप इस आइस को ज़रूर यूज़ कीजिए और इसका रिज़ल्ट आपको मिलेगा देखने को। आपकी skin में बहुत सारी इम्प्रूवमेंट होगी और आपकी skin हाइड्रेट रहेगी, सॉफ्ट रहेगी और एक येलोइश कलर का शेड में आएगा, जो जिसे देखने में बहुत ही खूबसूरत लगेगा। इसे मैंने अपने हाथों पे इस तरीके से लगा के आपको दिखा रही हूँ कि इसे बहुत ही खूबसूरत लगता है लगाने के बाद, तो आप इसे ज़रूर लगाइए।
इससे आपकी skin के जो पोर्स होते हैं वो भी बंद होगा और जो दाग धब्बे होते हैं छोटे छोटे इससे भी कम हो जाएगा। तो आपको इसे रोज़ाना यूज़ करना है। एक से दो महीने के बाद ही आपको इसको रिज़ल्ट मिलेगा। तो इस तरीके से आपको लगाना है आपके फेस पे। लगा के आपको जो छोटे छोटे haldi के दाने रहते हैं उसको हटा देना है। फिर इसको धीरे से मसाज करके मसाज करके इसको छोड़ देना है। तो आपको ओवरनाइट इसको रखना है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपके skin के कलर चेंज हो जाएगा, इसको एक येलोइश कलर का शेड में आ जाएगा जो देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा। अगर आपको ये अच्छा लगे तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ शेयर कीजिए कैसा लगा। अगर आपको ये पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो पे।